नमस्कार मैं मौम्मत वेसल और आप देख रहे हैं निशनल दस्तर रविवार साम जब परदान मंत्री मोधी अमरीका में सब कुछ ठीक होने का दावा कर रहे थे ठीक उसी वक्त जारकंड के खूटी में तीन लोगों को भीड़ने महर्द मास बेचने के आरोप में हमला पूर लिया जिसमें एक सक्स की मोध हो गई दरसल बीजेपी सासित परदेश जारकंड में सब कुछ ठीक नहीं है वो भी जब तब एक लिंचिंग का मामला यानि के तबरेज अंसारी का खत्म भी ना हुआ हो भीड़ने एक बार फिर गोकशी के नाव पर एक की जान लेगी इसके बाद भी विदेश जाकर हमारे प्रदान मंतरी मोधी जी ये दावा करते हैं कि देश में सब कुछ ठीक है ऐसे में सवाल उठता है कि लगतार उबर होती भीड़ को आखिर रोकने का क्या इलाज है क्या से पेशी घटना पर निंदा करने से काम चल जाएगा एक बार मान मिलिया जाए कि वो परती बंदित मास ले जा रहे थे ऐसे में क्या उसे फुलिस के हवाले नहीं किया जा सकता था क्या किसी कानून तोड़ने वाले को सीधे फासी का प्रावधान है क्या भीड इस तरीके से ही अब लोगों से निप्टेंगी ऐसे कही सवाल है जो जहारखन की इस लिंचिंग ने फिर जिंदा कर दिये मगर जवाब देने वाला स्यासत दफ सब कुछ ठीक होने का दावा कर रहा है अगर ये ठीक है तो इससे अच्छा बेकार ही होगा इसके अलावा मोदी ने अमरीकी राष्ट्रेपती डोनाल्ड ट्रम के चुनाव परचार का जिक्र करते हुए थी वो किया जो आज तक किसी नेता ने शायत किया होगा पीम मोदी ने ट्रम की मौजूदगी में कहा कि भारत के लोग अच्छे से खुद को राष्ट्रेपती ट्रम के साथ जोड़ पा रहे हैं और ट्रम के इस सब्द अब की बार ट्रम सरकार को भी अच्छे से समझ पाए हैं दूसरी तरफ प्रदानमंत्री के इस बयान पर विपक्षी दलो ने हंगामा खड़ा कर दिया कांगरेस के नेता अनन सर्मा ने कहा कि आपने दूसरे देसों के चुनाओं में दखल ना देने के भारतिये बिदेसी नीती के इस्थापित सिधान्त का उल्लगन किया है इसके अलावा राजिस्थान के मुख्य मंत्री असोग गेलोग ने पिये मोदी से सवाल किया सतर साल के इतिहास में पहली बार हुआ होगा कि देस के प्राइम मिनिस्थर किसी दूसरे देस में जाकर पार्टी कुलर केंडिडेट के बारे में और उसकी पार्टी के बारे में खुलं खुला कैम्पेन करते नजर आए अब की बाहर ट्रम सरकार मैं समझता हूं कि इसकी जितनी आलोचना की जाये उतनी कम है। आप सोचे कि यदि किसी मुल्क में हमारे प्राइम मिनिश्टर जाकर एक पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करेंगे उसके लिए कंपेंड करेंगे और दूसरी पार्टी के प्राइम मिनिश्टर प्रेजिडेंट बन गे चाहे अमेरिका हो या कोई ये देश ऐसे में उस प्रताओं को जेल में डालने के अलावा भारत में सब अच्छा है उन्हों ने ये बाद ट्वीटर के जरीए सोनिया गांदी और पूरु परदान मंतरी वन्मोहन सिंग से त्यार जेल में मुलाकात के बात कही हम आपको बता देगी परदान मंतरी नरिंड मोधिर अभीवार को 50,000 अमरीकी भारतियों को संबोधित करते हुए हाउडी मोधिक का जिकरम में भारत की कई भासों में इस बात का दावत याथ है कि भारत में सब कुछ ठीक है वहीं इस पे कई पत्रकारों ने अपनी पर्टी के लिए दी है जिन में से एक जाकिर अली त्यागी अपनी फेज पताल में भड़ती है एक जानवर को बचाने के लिए जानवर बन इनसान को मारने पर फुलकर उतारू हो गया है मोधी जी होस्टन में ट्रम के साथ चुनावे पिरचार में मंच साजा कर पाकिस्तान की खिल्ली उड़ा रहे हैं जिसमें कह रहे हैं कि अपने देश को नहीं करना चाहिए कि क्या महिलाओं के संबान में बीजेपी मैदान में आई या नहीं मुस्लिम दलितों की मोब लिंची रुक सकती भी है या नहीं मोधी सरकार ने लिप्चरों को शर्रक्षम देना बंद किया या नहीं कारवाई की या नहीं बीजेपी नेताओं के जरिये हत्य काम खीचना जरूरी है हमारे देश में गरीबी भुकमरी चरम पर है रोजगार नहीं मिल रहा जिसके पास है उससे चीना जा रहा है दिन परती दिन बंद होने वाली कंपणियों की तादाद बढ़ती जा रही है नफ्रते खत्रे के निसान से करोड़ों फीट उपर है आए द जाकर 50 लाख लोगों को संबोलित करना और देश के बारे में ना सोचना कहां तक सही है इस वीडियो में ये वीडियो आपको कैसी लेगी अपनी प्रतिक्रिया जरूर दे और मोधी के अमरिका दोरे पर आपकी क्या राय है उस पर भी अपनी राय दे और हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें शेर भी करें नेशनल दस्तक को देखने वालों से अपील है कि वह नेशनल दस्तक के सपोर्टर फर्म को भड़ें ताकि हम सीधे आपसे जूर सके